Hello नमस्ते एवरीवन, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप लोग अपने instagram के नोटिफिकेशन को टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं, how to turn off Instagram notifications. तो देखिए क्या होता है यार, हम लोग ना नोटिफिकेशन से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं क्योंकि हम लोग कुछ भी दूसरे ऐप्स यूज़ कर रहे हैं या कोई भी काम कर रहे हैं, यहाँ पे हमें ढेर सारे नोटिफिकेशन बार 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 आते हैं और हम लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं instagram के नोटिफिकेशन से। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आप लोग instagram के नोटिफिकेशन को ऑफ कर सकते हैं और कस्टमाइज़ कैसे कर सकते हैं instagram नोटिफिकेशन को। सो, उससे पहले मैं आपको बता दूं, वीडियो को लाइक नहीं करा है तो लाइक कर दो और मुझे instagram पे फॉलो ज़रूर कर लेना, manish4u यूज़र नेम है, तो जाकर instagram पे फॉलो कर लेना। तो चलो मैं आपको बताता हूँ कैसे नोटिफिकेशन को ऑफ कर सकते हैं हम लोग instagram पे। तो सबसे पहले हमें यहाँ से सेटिंग में जाना होगा और सेटिंग में चलने के बाद हमें सबसे पहला ऑप्शन सबसे पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है नोटिफिकेशन का, तो नो-, नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगर आप लोग देख रहे हैं तो हमें काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन शो कर रहे हैं। अब क्या होता था, पहले कुछ ऑप्शंस आते थे बट instagram ने अभी बहुत से ऑप्शन ला दिए हैं, क्योंकि instagram यहाँ पे आपको कस्टमाइज़ करने का ऑप्शन देता है कि आप लोग कौन-कौन से नोटिफिकेशन को ऑफ करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन मिल जाता है, इसमें जैसे कि मैंने लाइक के ऑप्शन को टर्न ऑफ कर रखा है कि मेरे को लाइक्स के नोटिफिकेशन यहाँ पे नहीं आने चाहिए, यहाँ पे लाइक एंड कमेंट्स के नोटिफिकेशन ऑफ कर रखे हैं, क्योंकि भाई दिन भर लाइक कमेंट्स आते रहते हैं, नोटिफिकेशन आते रहते हैं। फोटोज ऑफ यू अगर आप लोग इसके भी करना चाहते हो तो ऐसे नोटिफिकेशन, कमेंट्स के नोटिफिकेशन ऑफ करना चाहते हो तो इसका भी कर सकते हो, कमेंट्स एंड लाइक्स के करना चाहते हो पिन कमेंट्स के इसको भी कर सकते हो। तो ऐसे नोटिफिकेशन को आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट मैसेज में बता देता हूँ, तो यहाँ डायरेक्ट मैसेज में देखेंगे तो मैंने डायरेक्ट मैसेजेस के भी जो नोटिफिकेशन है उसको भी यहाँ पे टर्न ऑफ कर रखा है। ये देख सकते हैं आप, जैसे यहाँ मैसेज रिक्वेस्ट में, क्योंकि बार बार यार बहुत सारे मैसेज रिक्वेस्ट आते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे आते रहते हैं, तो मैं परेशान हो जाता हूँ नोटिफिकेशन की वजह से, तो मैंने यहाँ पे कर रखा है। ग्रुप रिक्वेस्ट की अगर आप लोग करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे फॉलोइंग एंड फॉलोअर्स के नोटिफिकेशन। बहुत से लोगों को दिन भर फॉलोअर्स आते हैं, अगर वो लोग नोटिफिकेशन ऑन रखेंगे तो भाई परेशान हो जाएंगे। तो यहाँ से इसका भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, टर्न ऑफ या ऑन करना है, कस्टमाइज मतलब यही है। और यहाँ पे ये सारे नोटिफिकेशन है, ठीक है, तो आप इनको ऐसे कस्टमाइज कर सकते हो। या आईजीटीवी से रिलेटेड करना चाहते हो तो ये सारे टर्न ऑन ऑन है करंटली, लेकिन मैं आप, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि आपको नोटिफिकेशन सबसे ज़्यादा किसके आते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, बहुत से लोग चाहते हैं कि कोई भी नोटिफिकेशन उनको यहाँ पर ऊपर शो ना हो या फिर किसी भी तरीके से instagram का कोई नोटिफिकेशन ना आए, तो ये एक ऑप्शन मिल जाता है पॉज ऑल। बट इसमें एक ऑप्शन है कि आप सिर्फ इसको आठ घंटे तक ही यहाँ पे नोटिफिकेशन को ऑफ कर सकते हैं। लेकिन बहुत से लोग चाहते हैं भाई हमेशा ऑफ रहे instagram के नोटिफिकेशन, जब हम instagram को ओपन करें तभी हम लोग सारी चीज़ें देख पाएँ। तो यहाँ पे चलिए उसका भी मैं आपको तरीका बताता हूँ कैसे आप कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना होगा। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है अपने मैनेज ऐप्स में। मैनेज ऐप्स में जाएंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे सारे ऐप्स आपके लोडिंग हो जाएंगे।
तो यहाँ पे आपको अपने जो मैनेज ऐप्स है, अब देखो सबके मोबाइल में अलग अलग सेटिंग हो सकती है। ये रेडमी नोट 4 है तो इसमें कुछ इस टाइप की सेटिंग है। तो यहाँ पे मैं instagram को सर्च करता हूँ, ठीक है। instagram यहाँ पे आ चुका है। अब instagram में आने के बाद यहाँ पे आप देखिए तो नोटिफिकेशन वाला यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको नोटिफिकेशन मेरे ये ये वाले इनेबल है, floating notification, lock screen notification, तो साउंड वगैरह। तो अगर आप टोटल नोटिफिकेशन को instagram के ऑफ करना चाहते हैं तो शो नोटिफिकेशन को ऑफ कर देना है। अब आपको instagram से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा और ना आपको यहाँ पे कोई सेटिंग भी करने की ज़रूरत है। यहाँ से सारी सेटिंग ऑन रहेगी तो भी आपको अब कोई नोटिफिकेशन instagram के नहीं आएंगे। तो इस तरीके से आप लोग instagram के नोटिफिकेशन को परमानेंटली या किसी भी तरीके से टर्न ऑफ कर सकते हैं या डिसेबल कर सकते हैं। सो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे ऐसे किसी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay tuned with Manish4u.